नमस्कार, मैं हूं विस्मय अलंकार और अभी मैं हजारीबाग के सुदूरवर्ती गांव में हूं। ये जानने का प्रयास कर रहा हूं कि लगातार जो शहरी क्षेत्रों में महंगाई को लेकर बहस हो रही है, गांव में उनका क्या असर है, किसानों पर ये असर कितना पड़ा है। हमारे साथ दो किसान हैं। चचा, क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम नरेश कुमार मेहता।
चचा, जो जिस तरह से महंगाई को लोग कह रहे हैं, पेट्रोलियम पदार्थ में जिस तरह से दाम बढ़ा है, उसका कितना असर खेती पर हुआ है? जो हकीकत है, ज़मीनी स्तर की हकीकत वो क्या है?
600 रुपये हम लोग ट्रैक्टर का जोताई देते थे अगले साल, वो इन साल 1000 रुपये का जोताई दे रहे हैं पर घंटा।
मतलब पिछली बार जो 400 रुपये प्रति घंटा खेत से ये खेत में जो ट्रैक्टर जो जोतता था, अब उसके लिए 1000 देना पड़ रहा है आपको।
जो 1000 रुपये देना पड़ रहा है।
तो इतना तो नहीं महंगा हुआ है पेट्रोल, तो फिर कैसे डीजल तो इतना कैसे हो गया, क्या कारण है?
डीजल 100 रुपये का डीजल का महंगाई है, जिसके कारण हम लोग को 1000 रुपया कर दिए लोग।
तो क्या कहते हैं ट्रैक्टर वाले जब आप
ट्रैक्टर वाले को कहते हैं कि बोल तेल महंगा हो गया तो हम लोग क्या करेंगे, गाड़ी महंगा हो गया तो हम लोग क्या करें।
पहले कभी ये दौर इस तरह का देखे थे कभी कुछ?
नहीं, इस तरह का दौरा नहीं देखे थे ये महंगे।
तो अब कैसे मैनेज हो रहा है? इतना बढ़ जाना तो इस बार को तो लागत बहुत बढ़ गया होगा खेती में।
हाँ, बहुत बढ़ गया है, लेकिन हम लोग कर्ज करके, ऋण करके, धान बेच करके हम लोग पूर्ति कर रहे हैं।
चचा, ये स्थिति कभी देखे थे? बहुत क्या अंतर हो गया है?
ना, कभी नहीं। अभी तो 1.5 गुना अंतर हो गया।
कितने दिनों का ये अंतर देख रहे हैं?
ये बस यही 5-6 महीना।
तो बातचीत नहीं हुई ट्रैक्टर वाले से कि क्या करें, कैसे करें?
ट्रैक्टर वाले बोलते हैं कि भाई तेल महंगा हो गया है, हम लोग को पोसाई नहीं होता है, कैसे जोतेंगे।
ऐसे आप लोगों को कितना इससे घाटा लग रहा है कि खेती में क्या फ़ायदेमंद अब खेती हो रहा है?
एक घंटे में ट्रैक्टर में हम लोग को जैसे 400 रुपये घाटा हो रहा है,
कितने दिन तक ये ट्रैक्टर चलता है आपके यहाँ? कितना घंटा तक चलाते हैं आप इसे?
कम से कम 5-6 घंटा
एक खेत में ये लगता है।
एक खेत में लगता है।
तो अगर पूरा खेत को ले लें तो जैसे इस सीज़न में अगर आपको जुतवाना होगा तो कितना घंटा आप केवल आप ये चलवाते हैं?
हम कम से कम माने 6 घंटा।
कम से कम एक खेत में 6 घंटा का, यानी 2400 रुपये का शुद्ध नुकसान इस बार।
हाँ, 6 घंटा लगता है। हाँ, इस बार है।
तो देखिए, अगर एक दो खेत है और 2400 रुपये का नुकसान आपको इस वर्ष हो रहा है तो पूरी खेती की स्थिति क्या होगी? किसान परेशान है। पेट्रोलियम पदार्थों में जिस तरह से मूल्य वृद्धि हुई है उसके बाद से जो खेती के लिए जो ट्रैक्टर हैं, जो खेत जोतने वाले ट्रैक्टर हैं, उसमें बहुत ज़्यादा इस बार बढ़ोतरी हुई है, जिससे जो किसान हैं, जो छोटे किसान हैं, मंझोले किसान हैं, वो बहुत परेशान हैं। इसमें अलंकार लगातार.in के लिए।
न्यूज़ अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar.in के साथ।